विल्कम बैक, सिरिया 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं ब्रिक में जाने से पहले मैंने आपको बताया था कि अब वक्त है हमारे नेक्स सेग्मेंट का बहुत ही खास मेमान हमें जोइन करेंगे शो के अंदर आपको पता है अगर पाकिस्नान की बात करें तो क्रिकेट हमारी जान है फैसलाबाद की बात करें तो भी क्रिकेट हमारी जान है और different tournaments होते रहते हैं लेकिन फैसलाबाद का अपना शेरे पंजाब tournament जो है वो start हो चुका है in fact quarter final तक teams पहुन चुकी है और बहुत ही excited हैं कौन सी team जीते की अगर आपको इस tournament के बारे में थोरे से बताऊ तो यह आठवा tournament है जो के 2013 से लेकर अब तक खेला जा रहा है और of course जिसके मैंने mention कि quarter final तक पहुन चुके हैं क्या सूरतेहाल हैं teams की excitement किस तरह का है और क्या expectations है कि कौन सी team जीते की बहुत सारी चीज़ेंगे और अगले segment के अंदे थोड़ा सा बात कर लेंगे overall sports के हवाले से भी लेकिन इस segment में कोशिश करते हैं इस tournament के बारे में बात करने कि मैं जल्दी से आपका introduction करा देती है बहुत ही खास में माना तुमें स्टूडियो में जॉइन करें है सबसे पहले तुझी मिया हामेद मारे साथ मौजूद है जो के शेरे Punjab tournament के chief organizer है आपको विलकम करते है शेरे पंजाब tournament के chief organizer है आपको विलकम करते है शेरे पंजाब tournament है cricket हर पाकिस्तानी की जान है सब continent बे जितने लोग रहते बहुत ज़दा competitive हो जाते है इंडिया और पाकिस्तान के मैच की बात होती है तो हम बहुत जजबाती कौम हैं और होना भी चाहिए थोड़ा सा जजबाती होना तो हमारा हग बात है अगर इस टूर्णमेंट की बात करें शेर पंजाब की तो पंजाब के लोग पर पड़े जजबाती हैं एमोशनल है फैसलबाद ही जथनी हमारे जुट्रें मश्छूर है उतनी ही हमारी बहुत मशूर है फ्रिप पराकिस्तान के अंदर जाकि नाम रॉशन किया है कोंसी टीम जीतेगे अर्च आप पंजाब कर लेंग कर यह ऐस्में अनलमह के पाकिस्टान का इन लेवल की छूर्णमेंट किट्स पैर्णिमेट हमने खुद दिया अको फ्रीयो कोस्त कोई उसकी कोस्ट दिया उसमा में unterstützen किया मिन फेक्टरी वालो ने टेक उन्होंने सारा इस टूर्नामन्ट को जितने हमी वो मैनेज किया सब टेक्स्टाइल को उन्होंने एक पिएज के लाए कि यार आप ऐसे करें कि ये स्पोर्ट के लिए आप बेहतर है कि जो लड़के ग्रौंड में रहें तो वो अच्छा रहता है तो उन्होंने सब टेक्स्टाइल के आप एक एक टीम में अपने नाम से इनको खलाएं उसके बाद फते टेक्स्टाइल की है रशीर टेक्स्टाइल की टीम है अतहाद की टीम है मून टेक्स्टाइल की है और उसके बाद फाइस टार की है तो मुस्लिम टेक्स्टाइल की टीम है तक्रीबन सब टीमें जो टेक्स्टाइल की है ना वो उन्हों को हमने कहा है कि आप अपने इन प्लेयरों को होसला वजाई के लिए आप ये टूर्नमिन को ज्यादा उपर लेकर जाएं ये पुरे पंजाब में सबसे अच्छा टूर्नमिन उड़ता है जो इस वकद इंटर्नेशनल प्लेयर भी इस टूर्नमिन में खेल रहे हैं जैसे आस्टाइल के गया है वो भी क्वाडर फैनल में उनकी टीम पहुंच की है जितनी भी टीमें हैं ज्यादा वो क्वाडर फैनल में आठ टीमें पहुंच की है उसमें जुलफकार मुमुरिया टीम है वो भी टेक्स्टाइल की है ऐसे बहुत सी टीमें है रह्मान फोडेशन है रशीड टेक्स्टाइल की यह सब आप जितनी वी टीम में आई हैं सब अच्छा खेल के आई हैं तो इन्शाला ताला जिसके गुर्लाक होगी वो जी जाएगा तो हम तो टूर्नमेंट कुराया हमारी खोशी है कि यह इसमें जो इंटरनेशन प्लेयर हैं वो अल्हमदलिल्ला खेलने के लिए आते हैं इस इसमें से जो आई-सी-सी के हैं वो भी चेक करते हैं जो इनके प्लेयर अच्छी पहाँ यह टूर्नमेंट चर रहा है तो उसके बाद हो लगए इसमें लड़कों जो ठीलेंट होता है वो निकर कर बार आज़ता है उनको इजी हो जाता है कि यह देखे है पहले आप बोड़ानी गरोन में हमने टूर्णमिन कराया अब अकबाल शेडिये में हो रहा है उधर आप जाके देखे काफी राश होता है काफी स्पोर्समें खुश होते हैं कि यार यह इमेड ऐसे हर साल मारे फैसल अबाद में होने च अलहमदलिल्ला यह आठवा शेड़ जाकर के टूर्णमिन हमने कराया तो हर साल हम उसमें एक मुफिलिफ चीज देते हैं कि आप टूर्णमिन में से कोई न कोई मैन अफ़ी मैच उनको पांच जार देते हैं तो आप जीतने के बाद भी इंशाला ताला यह फाइनल समी माझेड़।